हाई फ्रेंड्स इस विंटर में हमारे हे बहुत ही डल हो जाते है और ड्राइब हो जाते है बिलकुल जान नहीं होता है हमारे हेर में लेकिन यह वाला पैक यूज़ कीजिए आप के बहुती अच्छे लगते है शाई ही और सुन्दर हैंसे वेल्कम बैक टूर चानल आप मेरे यह रेमडी बनाना बहुत इजी है, सारे हमारे धर में एवेलिबल होते हैं, बनाना तो हमारे धर में हर दिन एवेलिबल से होता है, जो भी हमको फेकने के लिए रेडी से है, जो यूज नहीं करते हो बनाना भी आप यूज कर सकते हो, बाद में हनी लेना है, बाद में हमको थ चाहिए एक चार चीचे से ही रहे आजवाला रेमडी बनता है भूरत बहुत ही से चाहम करता है आपकर एक हेड को बढ़ा देता हैं आपए रही तो मिक्सईल को 笑 अ और यह कंपा से बना सकते ह। या नहीं तो कदुकस करके ऐसे भी बना सकते हूँ बनाना हमारे हेर के लिए स्कैल्प के लिए बहुत ही अच्छा है हमारे हेर को मैनेजबल बनाता है और शैन देता है बनाना और डैंडरफ को भी निकानने में बहुत ही अच्छा काम करता है जो चिलका है ना उस पर थोड़ा हनी दाल का पेस्ट पर रब कर सकते हो आपके ओपिन पोर्स के लिए बहुत ही अच्छा काम आएगा मैं तो सारे इस तरह से कब्दुकस करके आपको दिखाऊंगी इस तरह से पेश्ट जेसे आएगा कि आप चाहे तो मिक्सिजार में भी डाल सकते हो इस तरह से पेश्ट बनाने के बाद विसे चान लेना है चान लेने से न हमारे हेट्पे जब साफ करने के बाद अटक नहीं जाते है आप चाहे तो बड़ा चंदी वाले लेजिए छोटा चंदी में तो मुश्कीन हो रहा है ज लिखा देती हूं देखिए इस तरह से छानने के बाद मुझे इतना सा पेश्ट आ गया था आपको चाहिए तो आप तीन बनाना भी ले सकते हो मेरे तुछ छोटे वाले बनाना है इसलिए थोड़ा ही आ गया लेकिन मेरे सारे हेट पे अच्छे से बराबर हो जाएगा अब इ में हम दाले थे हनी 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 एक मॉइचरे से अच्छे से काम करता है है फॉलिसस को स्मूद बनाता है और डल है को भी निकाल देता है है को शैनी देता है जो भी ड्रय है उसे निकालने में भी बहुत अच्छा हल्प करता है हमको बहुत ही हेल्थी है देता है इसमें बहुत स देखिए सारे अच्छे आपस में मिलने तक अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरह से एक स्मूध पेष्ट जैसे बन गया है इसे आप हेल पर हेल के स्केल्प पर अच्छे से अपले करना है यह पैथ हमरे है को प्रोटेक्ट करता है जो भी ड्रैने से निकाल देता है मेरे हेड पे तो ऑईle हैंí अब ड्रेय हेड पे भी लगा सकते हो Highstein यहा इसे पीछ करो आपको अमेजिंग रिजल्ट भी मिलता है इस बाइक को पूरे हेड पे scalp पे अच्छे से अपने कीजिए आपका जितना भी हेड लंध है उतना head length पर अच्छे से अपले कर दीजिए ये pack आपके split ends पर भी अच्छे से काम करता है आने से रोकता है जो भी sun damage है उसे निकालने में भी काम करता है इस pack से आपके हैं इतने smooth, soft बनते हैं आप यूज़ करने पर ही आपको पता चलता है बहुत ही अच्छे होते हैं ये देखिए मैं तो पैप अच्छे से अपले कर लें थी इसे जूड़ा बान के ऐसे ही छोड़ दीमती में तो तू अवर्स रख दीमती आप चाहे तो वन्नवर रख सकते हो बाद में आप जो शांपू यूज़ करते हैं उससे नहाली जिए अगर आप छाने नहीं तो एसे छोटे छोटे पार्टिकल्स बनाने के अटन चाहते हैं आप छान ले तो आपको अच्छे से smooth से रहता है आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है में एक बार इस प्राट को आप अपले कीजिए आपके जो भी हेल प्रॉब्लम से वह सारे भी हट जाते हैं यह बहुती सिल्की सौफ्ट लगते हैं इस विंटर में यह पैक्क्र आपको बहुती काम आएगा आप एक बार ट्राइक जिए हमारे हेल पेस्ट पे जो भी हसे सबाष लगरें और आप टेंए आप विंटर में ड्राइनेस कि प्रॉब्लम में यह फृजी हो जाना यह सारे प्रोब्लम सोती है वह सारे प्रॉब्लेम्स पहता देता है अपके है बहुती स्मूर्थ हो जाते हैं और मैनेजबिल हो जाते है आप ज offense चाहे वैसे आपका सब्सक्राइब अनुपய। जौबी यूज धाये थे सारे से अवेल भी तक होते हैं अब को Tori मुंद्ने सामें हैं इतने पैर अच्छे vie को ट्राइटे खुब्सूरत लगेंगे आपके फ्रिंची और डल हेर बन जाएंगे बहुती ब्यूटिफुल से वीडियो देख लिया थाना फ्रेंड्स देखना नहीं फ्रेंड्स एक बार ट्राई कि इस यह आपको ही पता चलेगा बहुती अच्छा पैक है यह है फ्रेंड्स आथ का मेरे वीडियो मेरे वीडियो अगर आपका अच्छा लगा तो लाइक कीजिए शेव कि इस वीडियो दिख निकले थेंक यूँ